गुड इनिंग स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं देखूं खोशन नमबर 13 चैप्टर नमबर 5 मिसलेनियस एक्सरसाइज 11th क्लास ठीक है तो ये खोशन हम पहले भी कर चुके हैं find the modulus and argument of the complex number एक तो ये कह रहा है कि कहता है कि इस सारे का modulus find करके दिखा दो और दूसरा कहता है कि argument find कर दो जो मैंने polar form नहीं करवाया था यह वही कोश्चन तो है जो मैंने exercise नहीं कर आया तो और पिछले question में भी करवाया था है ना देखो z is equal 1 plus 2 आयटा 1 minus 3 आयटा पहले इसको standard form में लिख लो standard form मतलब कि divide में आयटा नहीं आना चाहिए तो क्या करें इसका पहले rationalize कर लो फिर बाकी काम बाद में देखते है 1 plus 3 आयटा 1 plus 3 आयटा ये sign change किया इसी से multiply इसी से divide यहां से हमारा question start होगा so z is equal उपर multiply कर दो 1 से multiply इस से 1 को 1 के साथ 1 1 को 3 से 3 आयटा 2 को इसके साथ 2 आयटा 2 3 आयटा 6 आयटा square divide में formula a minus b a plus b a square minus b square यहां से right है 1 3 आयटा 2 आयटा 5 आयटा ये वहला 6 आयटा square कितना हो गया minus 1 तो यह minus आ गया 1 square 1 minus 3 square 9 आयटा square का meaning minus 1 तो minus minus plus 1 हो गया यहां से z is equal 1 में से 6 कितना हो गया minus 5 plus 5 आयटा 9 और 1 कितना बन गया 10 ऊपर से 5 हमारे पास common आ रहा है 3 से minus 1 plus 5 common so 1 आयटा और divide में कितना बन गया 10 ठीक है so 5 2 जो कितना हो जाएगा 10 so z is equal to minus 1 और तो यहां पर हमारे पास कितना रह गया यह वाला 2 इसके नीचे भी लिख दो इसके नीचे भी लिख दो plus 1 by 2 आयटा अब पड़ो यह तो हमारे पास बन गया क्या z अब उसने पूछा क्या है सिरफ वो जवाब देना एक तो मोडलस फाइंड करना और एक argument ठीक है चलो पहले मोडलस फाइंड कर लेते हैं जिसके साथ आयोटा नहीं है उसके उपर स्क्वेर कर लो जिसके साथ आयोटा लिखा है उसके उपर भी स्क्वेर कर लो पूरे के उपर रूट लगा लो कितना बन गया टू बाइफ हो गया टू पर जा निकालना यहाँ पर मोडलस नकालना पहले उसको आयोटा एक बदलो उसके बाद आपने यह मोडलस निकालना है अब argument कैसे निकालेंगे जैसे हम polar form में करते थे z equal minus 1 by 2 plus 1 by 2 आयोटा पहले graph पना लेते हैं जिसके साथ आयोटा नहीं है उसे हम क्या कहले x जिसके साथ आयोटा लिखा उसे y पहले graph पना ले फिर angle मेरी तफिर दिक्कत आ जाती है तो x कितना है minus 1 by 2 यहाँ पर होगा y कितना है जोएन कर दो j z यह वाला argument है theta जो यह वाला angle कितना है यह angle find करके दिखाना है ठीक है argument तो कहते बताया था पहर इसको r plus theta लिख लो और इसको r sin theta minus 1 by 2 को r plus theta से denote कर ले और 1 by 2 को r sin theta से denote कर चिरफ theta निकालना है r नहीं निकालना ठीक है तो क्या करें second equation को first equation से divide कर दो left को left से right को right से 1 by 2 को minus 1 by 2 से right को right से r sin theta divided by r plus theta r cancel 2 से 2 cancel minus 1 sin by plus कितना होगा tangent अब tangent y line में 1 कहां पर आता है 45 पे तो 45 को हम कैसे लिखते थे pi by 4 यहा tangent theta ठीक है ना तो यह minus अब यह देखो न कि अब यह तो यह वाला angle 45 होगा या फिर यह अब यह तो 45 नहीं हो सकता यह वाला total angle कितना है 180 180 में से यह वाला angle minus कर दो तो यह आज़ेगा तो theta 180 में से pi by 4 minus कर दो तो यहां से 4 LCM ले ले तो यहां पर हो जा 4 pi minus pi 3 pi by 4 तो यही हमारा क्या बन जाएगा argument जो हमने find करके दिखाना था ठीक है argument of given complex number यहां से argument आ गया यह modulus ने निकालने के लिए का था वो हमने कर दिया यह question complete हो गया ओके बटा clear है question ही तो next question पर सकते आ रहे हो question number 14 पर आ जो देखो simple question देखो ज्यान से find the real number x and y क्याद x और y के value find करके दिखा दो if यह दोनों bracket is equal है conjugate of this term ज्यान से देखो यह वाली bracket x minus y 3 plus 5 आयोटा जहाँ पर is लिखा है यहाँ पर is equal कर दो the conjugate of this bracket इस bracket पर conjugate लगा दो minus 6 minus 24 आयोटा उपर यह conjugate लगा दो आई सोने में ठीक है तो कहता कि x और y की value find करके रिखा दो कैसे x minus आयोटा y 3 plus 5 आयोटा conjugate अभी बताया था पिछली वीडियो में मैंने जो आयोटा की साथ वाला साइन है वो change कर दो plus 24 आयोटा अगर यहाँ पर plus होता तो minus मैं सिरफ आयोटा की साथ वाला साइन change करना है बस यह याद रखे x y की value निकालने तो इसको एक तरफ करलो बाकी एक तरफ इसको divide में ले जाओ so x minus आयोटा y minus 6 plus 24 आयोटा divide by 3 plus 5 आयोटा x y एक तरफ बाकी एक तरफ divide में आयोटा नहीं आना चीए क्या करोगे rationalize minus 6 plus 24 आयोटा 3 plus 5 आयोटा तो ये वाला sign चेंज कर दो और multiply और divide काप सारी question आगे हैं देख लो जो हमने rationalize किये उपर multiply कर दो minus 6 minus 8 minus plus होगे 30 आयोटा इसको इसके साथ 3, 4, 12 72 आयोटा इसको इसके multiply minus 5, 4, 22 5 to 10 और 12 और आयोटा square divide में plus b minus b square minus b square ठीक है x minus आयोटा y minus 18 इन दोन को इड़ कर दो कितना हो ज़ेगा 70, 10 102 और यहाँसी minus 120 sign chain आयोटा square minus 1 plus होगे 3 square 9 minus 5 square 25 आयोटा square is minus 1 plus होगे तो यहाँसी x minus आयोटा y तो 120 मेंस 18 minus कर दो तो 102 और यहाँसे भी 102 आयोटा इन दोनों को इड़ कर दो 34 34 दोनों के नीचे लिख दो x minus आयोटा y 102 102 आयोटा 34 34 कट हो रहा है देख लो दियान से 3 पर पूरा कट रहा है 3, 4, 12 3, 3, 9 और 1, 10 3 पर कट और यह वाला भी 3 पर कट तो कितना बन जाए 3 प्लस 3 आयोटा ओके बटा नेक्स्ट टेप इज यहाँ लिखा x minus आयोटा y तो दोनों तरफ compare कर लो ठीके तो compare यहाँपर यह x है यह आयोटा यह x है यह आयोटा यह x है यह वाला y x कितना बन जाएगा 3 और आयोटा के साथ क्या लिखा है minus y यहाँ आयोटा के साथ क्या है 3 इस minus को पर लितराफ लगा दो तो x कितना हो गया 3 और y हो गया minus 3 यह answer ओके बटा clear now we will start question number 15 question number 15 simple question find the modulus of this term इस term का modulus निकालना है LCM ना ले ले ठीक है LCM ले लो 1 minus y 1 plus y इसको इसके डिवाइड करो bracket cancel इसके multiply इसके साथ हो जाएगी तो 1 plus y whole square इसको इसके डिवाइड यह bracket cancel इसके multiply यहाँ हो जाएगी 1 minus y whole square उपर whole square खोल दे a plus b whole square a square plus b square plus 2ab a square plus b square plus 2ab इसे यहाँ से a minus b whole square खोल लो a square plus b square minus 2ab divide में a minus b a plus b a square minus b square तो bracket के बाहर minus assign change 1 square plus यह minus cancel हो गया ita square plus ita square minus cancel हो गया बाकिय लिख लेते हैं यहाँ से 2 iota यह minus minus plus हो जाया 2 और 2 कितना हो गया 4 iota 1 square 1 ita square is minus 1 plus 1 simple question बन गया 4 iota 2 2 2 जा 4 कितना होना इसको ऐसे लिख सकते हैं 0 plus 2 iota ठीक है आप modulus निकालो simple जिसके साथ iota नहीं है उपर square जिसके साथ iota लिखा उपर square root 0 4 root 4 4 का root 2 this question is complete ठीक है so next question के लिए हमारी next video next part देखो के okay thank you कितना ऱ till कितना झर Он सकता उसे